हाई फ्रेंड्स मैं कल उपना आप सभी का स्वागत करती हूं सान्या गार्डनिंग चैनल में आज हम बात करेंगे कि हम जो हमारे घर में वेस्ट कप होते हैं जिनका यूज हम नहीं करते हैं या तूट जाता है तो उसका यूज हम किस तरह से अपने गार्डन में कर सकते हैं यह देखिए यह मेरे पास कुछ कप से जो कि अब यूज नहीं होते हैं तो इनमें मैंने क्या किया है कि अपने इन प्लांट्स को लगा दिया यह देखिए यह देखने में भी बहुत खुबसूरत लगते हैं और इसको फेकने से अच्छा है कि कुछ यूज हो जाएगा और प्लांट्स को प्लांट्स को इस तरह से कॉफी कप में लगा सकते हैं कि मेरा कप यहां से तोड़ा सा तूट गया तो सब्सक्राइं एसे यूज तो करना को लगा दिया है और यह जहां तक कोसिश करें तो कप में जो भी प्लांट लगाएं उसमें आप साकुलेंट्स को लगाएं क्योंकि जो साकुलेंट्स होते हैं उनको धीरे धीरे ग्रोथ करते हैं और उन्हें जादे स्पेस की जरूद नहीं होती है कि जिस तरह से यह देखिए यह मैंने इसमें केक्टस लगा रखे हैं सकुलेंट्स है यह देखिए और ग्रोथ भी बहुत अच्छी हो रही है यह देखिए इसमें एक बेबी प्लांट भी निकल गया है यह देखिए यह भी मेरा सब्क्यूलेंट ही है टर्टल वाइंग यह मैंने सिंगोनियम लगाया है यह भी मेरा ग्रोथ कर रहा है असने की नहीं कर रहा है यह देखिए इसमें दो तीन लीप हमेशा रहती है इस तरह छोटी-छोटी से दोती निकलती है फिर जम नियू ग्रोथ होती है तो जो पहले वाली रहती है लिप्स गिर जाती है इस तरह से यह मेरा ग्रोथ भी कर रहा है और यह देखिए इसमें मैंने स्नेक प्लांट लगा रखे हैं तो यह भी देखने में बहुत ही उपसूरत लगता है तो इस तरह से आप अपने घर में जो भी कप हो या कॉफी मग है या चोटे-चोटे कप भी है तो उनमें भी आप सफिलेंट्स को लगा देंगे तो अच्छे लगेंगे यह टर्टल वाइंग यह हैंगिंग बास्केट का इस कप में भी आप रखके चाहें तो इसमें अच्छे से ग्रोथ कर हो आप उसको इस तरह से रियूस्ट कर सकते हैं तो मिराज का वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल भी मत भूलिएगा थैंक यू क्लिए यूलिए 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 बूलिए यूलिए ऑच्टान के पर चैनल को सब्सक्राइब करेंट।